आज दाद की समस्या से बहुत सी महिलाएं वह पुरूस परिसान हैं और इसके लिए तरह तरह की उपचार करते रहते हैं लेकिन कुछ खास फर्क नहीं पड़ता है कभी कभी यह दाद ठीक हो जाता है लेकिन कुछ दिनों में दोबारा हो जाता है अगर आप भी इस समस्या से परिसान रहते हैं तो अब आपको निरास होने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम आज इस वीडियो में आपके लिए एक अच्छा उपाय लेकर आये हैं जिसकी हेल्प से आप जिद्दी से जिद्दी दाद, खाज और खुजली की समस्या को जड़ से दूर कर सकते हैं तो देर किस बात की इस वीमारी से छुटकारा पाने के बेहद सस्ते और अच्छे तरीके के बारे में आप भी हमारे साथ जाने हैं लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकान की दिद्दी जरूर दबा दे दाद एक फंगल इंफेक्शन है जो सीर, पैर, गर्दन या किसी अंदरूनी भाग में कहीं भी हो सकता है ये लाल या हलके ब्राउन रंग का गोल अकार का होता है अगर आपको ये इंफेक्शन है, तो आपकी बोडि में किसी भी हिस्से पर लाल गोल निसान देख सकते हैं ये बहुत तेजी से फैलता है जिस जगह पर हुआ है उसके आसपास की जगह पर भी फैलने लगता है इंफ्यक्षन जादे बढ़ने पर बोड़ी पर छोटी छोटी फुनसिया भी देखने को मिलती है और उनमें पस भरने लगती है इसलिए इस समस्या का समय पर इलाज करना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर इसका इलाज समय पर नहीं किया गया तो यह बिमारी गंभीर रूप ले लेती है जिससे भविष्य में आपको अन्य कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है लेकिन डरे नहीं यह असानी से ठीक हो सकता है आज हम जिस नुस्खे की बात कर रहे हैं इसके लिए हमें गेदे के पौधे की पत्या चाहिए ज्यादा तर मैला पुरुस को लगता है कि गेदे का फूल केवल घरों में सजावट करने के लिए और हार फूल माला बनाने के लिए ही काम में आता है लेकिन आपके जानकारी के लिए बता दे कि यह दाद खाद खुजली जैसी बिमारियों को जड़ से समाप्त कर देता है दाद खाद और खुजली के लिए गेदे का फूल जी हाँ इस समस्या से बचने के लिए आपको गेदे के फूल का इस्तमार करना होगा क्योंकि गेदे के फूल में कई सारी एंटी फंगल और एंटी एलर्जिक गुड होते हैं जो दाद खाद खुजली जैसी समस्याओं को जड़ से दूर कर देते हैं इसके लिए आपको सयम बरतने की जरूरत होगी इसके इस्तमाल का तरीका बेहद असान है और इसे सालों पुरानी खुजली की समस्या भी ठीक हो सकती है सबसे पहले गेदे की पत्यों को लेंगे और पानी में डाल कर उबालेंगे इसे उबालने के बाद ठंडा होने पर अपने बोड़ी में अच्छी जरुत तरह से जहां पर खुजली होती है लगाएंगे या इसके लिए आपको गेदे के फूल का रस निकाल कर पेश्ट बना लें फिर इसे प्रभावित जगा पर लगा कर सूखने के लिए छोड़ दें जब यह सूख जाए तो ठंडे पानी की हेल्प से इसे अच्छी तरह साप कर लें गेदे के फूल के पेश्ट में अगर एलोबेरा जेल को मिला करके यूज करें तो और भी जादे असरदार या होगा मात्र साथ दिनों में आप पो इस दाद खाज खुजलिक जैसी बिमारी से छोटकारा मिल जाएगा आप भे इस समस्या से परिशान हैं तो आज हे उस उपाय को आजमाएं